नवरात्रि में इन पवित्र दिनों में मां दुर्गा के नौ रूपों की उपासना का विशेष महत्व बताया गया है। भक्ति में डूबे श्रद्धालु मां की उपासना के महत्व को तो खूब समझते हैं, लेकिन क्या कभी आपने इस पर गौर किया है कि मां के ये नौ रूप अपने भक्तों के लिए जिंदगी के ऐसे सबक हैं, ऐसे सूत्रों को भी समेटे हुए हैं जिनका पालन आपको जीवन में कामयाब बना सकता है। मां भगवती का हर रूप जिंदगी से जुड़ी एक अहम सीख देता है। शक्ति उत्सव के इस मौके पर आज GNT स्पेशल में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि आखिर देवी के नौ रूप सफलता के कौन से नौ सूत्रों के प्रतीक हैं।
maa shailputri, ये वेद भगवान ने दुर्गा के नौ रूपों को विभाजित किया है। उसमें शैलपुत्री से हमें यह सीख मिलती है कि जिस तरह पर्वतराज अडिग रहते हैं, उसी प्रकार से व्यक्ति अपने जीवन में उसको अडिग रहना चाहिए। पर्वतराज क्या है कि त्रिविध जो ताप है या किसी भी प्रकार की आपदाएं होती है, चाहे वह आपदा जल की हो या आंधी की भी आपदा हो, लेकिन सभी आपदाओं में पर्वतराज हमेशा अडिग रहते हैं, अचल रहते हैं। उसी तरह मानव को भी किसी भी प्रकार की कोई प्राकृतिक भी आपदा हो, उसमें वो व्यक्ति को अडिग रहना चाहिए, वह विचलित नहीं होना चाहिए। यह शैलपुत्री माता से हमें सीख मिलती है।
काम में सफलता के लिए अनुशासन बेहद जरूरी होता है। अगर हम अपने लक्ष्य के लिहाज से अनुशासित नहीं हैं तो फिर कभी उसे हासिल भी नहीं कर सकते।
ब्रह्मचारिणी का यह तात्पर्य होता है कि ब्रह्म में विचरण करना, ये मानव जीवन का एक सबसे महत्वपूर्ण पड़ाव है कि व्यक्ति के अंदर अनुशासन कैसे आ सकता है। अर्थात व्यक्ति का जीवन सत्य हो, सत्याचरण हो, उसके चित्त कभी भी विचलित न हो, हमेशा सद्वृत्तियां हो और वह हमेशा आनंदित रहे। यह जो सीख मिलती है वो ब्रह्मचारिणी मूर्ति से व्यक्ति को मिलती है। अर्थात सत्याचरण से, चित्त से और आनंद से व्यक्ति अपने जीवन के अनुशासन को बरकरार रख सकता है। अतः ब्रह्मचारिणी रूप से व्यक्ति को अनुशासन की प्रबल हम है। वेद भगवान ने इसके तृतीय नाम को जैसे गगन मंडल में चंद्रमा अपनी प्रकाश से दुनिया को प्रकाशित करता है, उसी प्रकार चंद्रघंटा इस मूर्ति से, इस माता के रूप से हमें यह सीख मिलती है कि हम अपने जीवन को बिल्कुल प्रकाशित करें और इतना प्रकाशित करें कि हमारे आसपास के रहने वाले जो लोग हैं वे भी हमारे ज्ञान से, हमारे कर्म से, हमारे व्यक्तित्व से हमेशा प्रकाशित होते रहें, कुछ सीखते रहें। इस प्रकार व्यक्ति समाज को आगे ले जाने की जो सीख मिलती है वो माता चंद्रघंटा से मिलती है।